देखा देखी गिया नशा आदत बिगडी बुरा फसा गुठखा और पान मसाले का कार नामा जाकर ये नजारा प्रत्यक्ष देख सकते हैं गाओ गाओ और गली गली में फैल गया इसका कहर संसार की सरवाधिक विक्री वाला यह स्वादिष्ट जहर रंग विरंगे पाउचों में जहरीला है पान मसाला कैंसर की प्रयोग शाला बन गया है खाने वाला पान मसाला जर्दा गुटखा खाते ही कैंसर का खटका पान मसाला जर्दा गुटखा खाते ही कैंसर का खटका देखिए महराश्च के इस नवजवान के गाल को देखिए कैसे कैंसर से सूज गया है यह रोजाना गुटखे का सेवन करता था देखिए आपरेशन करके इसके पूरे जबड़े को ही बाहर निकालना पड़ गया है। तई बार हम सोचने पड़ जाते हैं कि गुठखा बनाने वालों को क्या इन पर दयान ही आती है। गुटखा बनाने वाले क्या तेरे मन में समाईे काहे को गुटखा बनाई तुने काहे को गुटखा बनाई ये देखिए गुटखा खाने वाले इस व्यक्ति का जबड़ा जाम होने लगा है इसे सब म्यूसेस फाइब्रोसिस नामक रोग कहते हैं जो की कैंसर की शुरुवात है गंदे चीजों से तुने इसको बनाया छिपकली को तुने मार सुखाया जी हा मित्रों मरेहवे चिपकली के हड़ियों को पीस कर गुटखे में मिलाया जाता है गंदे चीजों से तुने इसको बनाया छिपकली को तुने मार सुखाया हटी को पिस कर तुने इसमें मिलाया सडी सुपाडी बुचड़ खाने से लाया इक ना ही नहीं गुटखे में कीमती कथे के इस्थान पर सस्ता मिलने वाला गेंबियर पेंट नामक एक खातक केमिकल मिलाया जाता है जो वस्तुतहत चमड़े के जूते बनाने वाली फैक्ट्रियों में चमड़े का रंग बदलने के काम आता है अब आप स्वेम ही सुझिए अतिया हमारे मुखे जीवन्त उमल खाल का क्या हाल करता हो गुटखा जुखाए भाईया कैंसर बुलाए बड़े शौक से पाप और भाईया रोए चाती पिटेंगे बड़े खौक से तम निकले गार थे सजेगी रोईगी प्यारी बहना कोगी बड़ी खराबी गुटखा खाने वाले लोग सोचते हैं पीस में लॉंग, इलाइची, पीपरमेंट और केसर भी रहता होगा और वास्त विक्ता यह है कि इनके इस्थान पर एसेंस मिलाया जाता है जो की हनी कारक केमिकल है गुठखे में कैंसर पैदा करने वाले तत्व कुछ इस प्रकार है